हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SITTING ARRANGEMENT चैप्टर, ओके, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। और इसी के साथ ही हम इसके काफ़ी टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे जिससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, ताकि SITTING ARRANGEMENT का कोई भी आप क्वेश्चन देखो तो आपके पास कॉन्फिडेंस हो उसको सॉल्व करने का, राइट। और स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट इसमें डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम जो है क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस करेंगे। ओके, सो आज की वीडियो आपके लिए जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से आप इसको देखना, राइट। आप भी साथ साथ जो क्वेश्चंस हैं वो प्रैक्टिस कर सकते हैं, ओके, वीडियो को पॉज करके। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले SITTING ARRANGEMENT में हमारे पास जो है uh, इसमें थ्री टाइप्स की अरेंजमेंट यहाँ पे हमें दिख रही है। फर्स्ट इज लीनियर अरेंजमेंट, ठीक है, मतलब जो लोग हैं वो लाइन में अरेंज होंगे। ओके, सेकंड हमारे पास क्या है, double row arrangement. Double row means कि हमारे पास जो है आ, दो लाइंस में जो पर्सन है वो अरेंज होंगे। Okay, and third one is circular arrangement, है ना। तो आप यहाँ से फिगर से भी देख पा रहे हैं, this is linear single line problem, ठीक है, ये हमारे पास है डबल लाइन और ये हमारे पास है सर्कुलर। तो इन सभी को आपने डेली लाइफ में भी देखा होगा कि जैसे uh, लोग जो है सिंगल लाइन में कब होते हैं, जैसे एटीएम के बाहर सिंगल लाइन लगी होती है, राइट, पिछले जमाने में। ओके, डबल लाइन जो है वो आपको कब दिखते हैं, जैसे कि आप देखते हो ट्रेन्स में लोग जो है वो डबल लाइन में बैठे होते हैं, एक दूसरे को फेस कर रहे होते हैं, ठीक है। और सर्कुलर में जैसे आप कुछ मीटिंग कर रहे हो, कुछ राइट, कुछ आप डिस्कशन कर रहे हो, तो आप सर्कुलर टेबल के अराउंड आपकी अरेंजमेंट होती है, ठीक है। तो चलिए क्या बेसिक पॉइंट्स हैं, ठीक है। सबसे पहले लीनियर अरेंजमेंट में हमारे पास जो है अ, अगर जो पीपल है, ठीक है, अगर वो नॉर्थ को फेस कर रहे हैं तो जो, जो ये वाली साइड है वो हमारे पास लेफ्ट साइड होगी, ठीक है, और जो ये वाली साइड है वो हमारे पास क्या होगी, राइट साइड होगी। बट अगर केस ऑपोजिट हुआ, अगर जो पर्सन है वो साउथ को फेस कर रहे हैं तो लेफ्ट एंड राइट भी चेंज हो जाएगा, है ना, क्योंकि आपको पता है कि अगर हम साउथ को फेस करते हैं तो हमारा जो लेफ्ट है वो इधर हो जाता है, हमारा जो राइट है वो इधर हो जाता है, मीन्स ऑपोजिट हो जाता है हमारे पास नॉर्थ के कंपैरिजन में। ओके, तो ये चीज का आपने ध्यान रखना है। बाय डिफॉल्ट अगर क्वेश्चन में आपको डायरेक्शन नहीं गिवन कि लोग जो वो किस तरफ देख रहे हैं, तो बाय डिफॉल्ट आप क्या ले सकते हो, नॉर्थ डायरेक्शन। ओके, ऐसे ही डबल रो अरेंजमेंट में हमारे पास दो केस हो सकते हैं, या तो हो सकता है कि दोनों जो लाइंस के लोग हैं वो नॉर्थ की तरफ देख रहे हो, ठीक है, मतलब ऐसे देख रहे हो, राइट, या फिर ऐसे भी हो सकता है कि दोनों एक दूसरे को फेस करके देख रहे हो, है ना, मतलब एक सेट ऑफ पीपल नॉर्थ को देख रहा हो, दूसरा सेट ऑफ पीपल जो है वो साउथ को देख रहा हो, ठीक है। तो नॉर्थ और साउथ लेते टाइम आपने जो लेफ्ट और राइट है उसका आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हमारे पास बात हुई डबल रो अरेंजमेंट की। अब बात करते हैं हम सर्कुलर अरेंजमेंट की, ठीक है।
तो बेसिकली जैसे चार लोग हैं ना, चार लोग हैं और वो सर्कल में बैठे हुए हैं, ओके। अब देखो इसमें फर्स्ट केस आता है कि जो लोग हैं वो इनसाइड देख रहे हैं, ठीक है, मतलब उनका जो फेस है, उनका जो फेस है वो सेंटर को देख रहा है सर्कल के, ठीक है। तो अगर सेंटर की तरफ देख रहे हैं तो जो ये वाली साइड है ये लेफ्ट साइड हो जाएगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे कोई पर्सन ए है तो उसकी लेफ्ट साइड होगी ये वाली ना, आप इसको इमेजिन भी कर सकते हो कि इस पर्सन का जो लेफ्ट हैंड है वो इस तरफ आएगा और जो राइट साइड है वो ये वाली हो जाएगी, ठीक है। इस पर्सन का जो राइट हैंड है वो ये आएगा ना। आप इसको ऐसे भी देख सकते हो कि जो एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है, जो एंटी सॉरी जो क्लॉकवाइज है, यहाँ पे ये क्लॉकवाइज होगा वो लेफ्ट साइड होगी और जो एंटी क्लॉकवाइज है वो हमारे पास राइट साइड होगी, ओके। तो ये चीज का आपने ध्यान रखना है, लेफ्ट और राइट का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। और इसी में हमारे पास एक ऑपोजिट केस आता है कि अगर सपोज चार लोग बैठे हों और बट वो अंदर की तरफ ना देख रहे हो, सेंटर की तरफ ना देख रहे हो, बाहर की तरफ देख रहे हो, ठीक है। जैसे आप कुछ गेम्स खेलते हो तो उसमें ऐसे होता है कि आप सर्कल में होते हो बट आपका फेस जो है वो आउटसाइड होता है, उस केस में लेफ्ट और राइट चेंज हो जाएगा ना। अब आपका जो लेफ्ट है वो इधर हो जाएगा, ठीक है, और आपका जो राइट है वो हमारे पास इधर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आ, इसमें फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको चीजें क्लियर हैं, राइट। इसमें बस अपने लेफ्ट राइट का जो है वो ध्यान रखना है, ठीक है। अब स्टेप बाय स्टेप हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। जैसे ये हमारे पास पहला क्वेश्चन है, राइट। अभी जो हमने जो मैंने सारे क्वेश्चंस लिए हैं ये हमने मैंने सिंगल सिंगल क्वेश्चन लिए हैं, मतलब एक क्वेश्चन होगा और एक ही इसमें इंफॉर्मेशन होगी और एक ही क्वेश्चन जो है उस पर बेस्ड होगा, राइट। आप इसको ट्राई कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Six friends are sitting in a circle, ठीक है। तो सिक्स फ्रेंड्स हैं और वो सर्कल में बैठे हुए हैं, तो सबसे पहले अरेंजमेंट जो है वो इस तरीके से हो जाएगी, ओके। आपने डायग्राम जो प्रॉपर बनानी है, ठीक है। जैसे सिक्स फ्रेंड्स है तो इक्वल गैप लेके आप डायग्राम को बनाओगे, ठीक है। जितनी आपकी डायग्राम सही होगी उतना ही जल्दी से आंसर जो है वो आपका आएगा, राइट। उसके बाद क्या दिया हुआ है, Kenny is the left side of Danny, Mikkel is between Bobby and Johnny, Razor is between Kenny and Bobby, okay. तो चलिए स्टार्ट uh, करते हैं। तो यहाँ पे मिक्कल ले लेते हैं एम, राइट। किसके बीच में है? बॉबी एंड जॉनी के बीच में, तो बॉबी इधर आ जाएगा, जॉनी इधर, राइट। अब देखो दूसरा केस भी तो हो सकता है, राइट, इसका ऑपोजिट केस भी हो सकता है। हो सकता है कि मिक्कल को मैं यहाँ पे ले लूं और जो जॉनी है इधर आ जाए और बॉबी जो है वो दूसरी साइड आ जाए, राइट। तो ये हमारे पास दूसरा केस है। उसके बाद क्या दे रखा है, Razor is between Kenny and Bobby, ठीक है। रेजर जो है वो केनी और बॉबी के बीच में है, तो यहाँ पे रेजर आ जाएगा और ये किसके बीच में है, केनी, केनी यहाँ पे आ जाएगा, राइट, और बॉबी हमारे पास यहाँ पे है। अगर इसमें देखें तो रेजर हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा, किसके बीच में, केनी एंड बॉबी, तो केनी यहाँ पे, बॉबी यहाँ पे, राइट।
अब देखिए क्या दे रखा था, फर्स्ट लाइन आपको क्या दे रखी, Kenny is left side of Danny, ठीक है, केनी जो है वो डेनी के लेफ्ट साइड में है, राइट। तो अगर आप इसमें देखें तो डेनी आपकी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, और डेनी के लेफ्ट साइड में आपके पास क्या है, केनी, राइट। तो ये डायग्राम हमारे पास सही होगी क्योंकि इस डायग्राम में हमारे पास जो डेनी है उसके लिए यही पोजीशन बचती है और जो डेनी के राइट में केनी आ रहा है, ठीक है, बट हमें क्या गिवन था है कि डेनी के लेफ्ट साइड में केनी आना चाहिए, ओके। सो दिस डायग्राम हमारी सही होगी, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा है, who is sitting right side of Mikkel, ठीक है, मिकल के राइट में कौन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉबी। सो ऑप्शन डी इसमें सही आ जाएगा, ओके। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, six girls are standing in a circle facing towards its centre, ठीक है। तो सिक्स गर्ल्स हैं, तो इस तरीके से आप डायग्राम बना लोगे, सिक्स गर्ल्स जो हैं, okay. Bindu is the left side of Viji, Bindu किसके लेफ्ट साइड में है, विजी के। Rekha is between Bindu and Mumtaz, है ना, तो इस लाइन से स्टार्ट करते हैं। रेखा किसके बीच में है, बिंदु एंड मुमताज के बीच में ना, बट एक और पॉसिबिलिटी आ सकती है, ठीक है, इसका ऑपोजिट केस। तो रेखा को मैंने यहाँ पे ले लिया, मुमताज को यहाँ पे, बिंदु को यहाँ पे, मतलब इसी का रिवर्स केस मैंने ले लिया, ओके। अब यहाँ पे आप देखें तो Jazzy is between Viji and Nirmala, okay. Jazzy किसके बीच में है, विजी एंड निर्मला के बीच में। और यहाँ पे आपको दे रखा था Bindu is left side of Viji, ठीक है, बिंदु जो है वो विजी के लेफ्ट साइड में है, तो यहाँ पे आप विजी ले लोगे ताकि विजी के लेफ्ट साइड में जो है वो आपके पास बिंदु आ जाए, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ये डायग्राम क्या हो जाएगी, गलत, ओके। तो ये लाइन आप अब यूज कर सकते हो, Jazzy is between Viji and Nirmala, तो जैजी आपके यहाँ पे आ जाएगी एंड विजी और निर्मला, निर्मला आपकी यहाँ पे आ जाएगी, राइट। तो ये डायग्राम जो है वो हमारी यहाँ पे कंप्लीट है, ठीक है। क्या पूछा आपसे, who is the left side of Mumtaz, Mumtaz के लेफ्ट साइड में कौन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Nirmala, okay. So option B is correct. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो टू रोज का है कि सिक्स पर्सन आपके पास are sitting in two rows with three in each row, तीन तीन पर्सन है ईच रो में, ओके। अब देखो कुछ ऐसा सिनेरियो नहीं दे रखा कि they are like facing towards each other, ठीक है। तो हो सकता है कि ये जो है ये हमारे पास इस तरीके से हो, ठीक है, ये ऐसे देख रहे हैं और ये ऐसे देख रहे हैं, राइट। सो क्या दे रखी पहली information, Q is not at the end of any row, Q किसी एंड पे नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, क्यू कहीं बीच में होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ले लेते हैं क्यू को बीच में। तो position of P is second from the left side of R, ठीक है, आर के सेकंड लेफ्ट में पी की पोजीशन है, तो अभी इसको बाद में हम यूज करते हैं। O is in the front of P diagonally, ठीक है, ओ किसके फ्रंट में है, P, but diagonally, okay, and near to Q, ठीक है, ओ किसके नियर है, क्यू के नियर है, right. N is near to R, N किसके नियर है, आर के, ओके।
तो चलिए इसको बनाने की कोशिश करते हैं। सो, सबसे पहले तो आपको ये दे रखा था कि ओ जो है वो किसके फ्रंट में है? पी के diagonally and near to Q ठीक है? ओ किसके नियर है? क्यू को ना? तो लेट्स के ओ को हम यहाँ पे ले लेते हैं राइट किसके फ्रंट में है? डायगनली पी के तो पी आपका यहाँ पे आ जाएगा okay N is near to R ठीक है? एन किसके नियर है? आर के। यहाँ पे आपको एक और लाइन दे रखी थी कि P is second from the left side of R ठीक है? कि आर के लेफ़्ट साइड में जो है वो पी है यहाँ पे, ठीक है? तो देखो, इसका मतलब ये वाला केस नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे जो पी है वो आर के लेफ़्ट में है, ठीक है? तो आर आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा तो ये आर के राइट में आ रहा है, ठीक है? इसका मतलब ये वाला केस कैंसिल हो जाएगा, ठीक है? तो हम इसको दोबारा एक बार एक और डायग्राम पॉसिबिलिटी लेंगे, क्यू को यहाँ पे आप लोगे, ठीक है? और क्यू जो है वो ओ के नियर है तो ओ आप यहाँ पे लोगे, ठीक है? और पी आप यहाँ पे लोगे, राइट? अब देखिए, अब आपका क्वेश्चन बन रहा है P is second from left side of R, ठीक है? तो आर आप यहाँ लोगे, आर के सेकंड लेफ़्ट में, ये आर का फ़र्स्ट लेफ़्ट है, ये आर का second left. N is near to R, तो एन आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब देखो कौन सा पर्सन बचा है, एम, तो एम आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो ये आपकी जो अरेंजमेंट है वो फाइनल है, राइट? तो कौन है एन के फ्रंट में? एन के फ्रंट में हमारे पास क्या है? Q. So option B is correct, ठीक है? तो इसमें दोनों डायरेक्शन हमने नॉर्थ क्यों ली? क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं दे रखा था, ओके? और ऐसा भी कुछ नहीं दे रखा था that they are facing each other, ठीक है? तो हमने दोनों जो डायरेक्शन है वो इसमें क्या ली? नॉर्थ ली, ठीक है? मतलब ये वाली पर्सन भी जो है वो आगे की तरफ़ देख रहे हैं और इस साइड के जो पर्सन है वो भी आगे की तरफ़ देख रहे हैं, ठीक है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, ठीक है? एक चीज मैं आपको बता दूँ, जब भी आपके पास हु आ जाए, ठीक है, तो ये लास्ट पर्सन की बात कर रहा होता है, ठीक है? और जब भी आपके पास एंड आ जाए या फिर बट आ जाए तो ये हमारे पास बात हो रही होती है फ़र्स्ट पर्सन की, राइट? चलिए, तो क्वेश्चन हमारे पास क्या है? क्वेश्चन है six person are sitting in a row, ठीक है? छह पर्सन है रो में बैठे हुए हैं। U is left side of V but right side of W, ठीक है? यू किसके लेफ़्ट में है? वी के लेफ़्ट में, राइट? तो वी के लेफ़्ट में यू आ गया, बट बट मतलब यू की बात हो रही है, but right side of W, और W की राइट साइड में यू, ओके? उसके बाद who is right side of X, W किसके राइट में है? एक्स के राइट में, तो एक्स यहाँ पे आ जाएगा, एक्स के राइट में W। And Y is right side of Z, Z who is left side of X, ठीक है? एक्स के लेफ़्ट में कौन है? Z, तो Z आपका यहाँ पे आ जाएगा, और Y is right side of Z, ठीक है? Y जो है वो Z की राइट साइड में है, तो आपका Y जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, ओके? सो ये अरेंजमेंट हमारे पास बन गई। Who is sitting in exact middle, ठीक है? एग्जैक्ट मिडल पे कौन बैठे हुए हैं? सो, हमारे पास क्या आ जाएगा? X W, right, option B. आगे बढ़ते हैं, ठीक है? अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है? Four children Akram, Bopsy, Priya and Tulsi are on a ladder.
Akram is above Bopsy, ठीक है, बॉप्सी के ऊपर जो है यहाँ पे लैडर में कौन है? अकरम, तो यहाँ पे आपके अकरम आ जाएँगे, right. Bopsy is between Akram and Priya, Bopsy किसके बीच में? अकरम और प्रिया के बीच में, तो प्रिया यहाँ पे आ जाएगी, right. Tulsi, Tulsi is above Akram, ठीक है, अकरम के अबव कौन है? तुलसी, ठीक है, तो यहाँ पे तुलसी, राइट। uh, क्या पूछा आपसे? Who is second from down side, ठीक है, डाउन साइड से सेकंड कौन है? बॉप्सी। सो ऑप्शन क्या आ जाएगा हमारे पास? डी। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को आप ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि इसका आंसर आपका कौन सा आ रहा है, ठीक है। बढ़ते हैं कुछ आ, अलग टाइप के क्वेश्चन में, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें क्या है? Four friends A B C D are playing carrom, ठीक है, चार दोस्त हैं कैरम देख रहे हैं। अब आपको पता है कैरम जब प्ले करते हैं तो हम कैसे बैठे होते हैं, जैसे मेरे ऑपोजिट कोई पर्सन बैठा है, ठीक है, और मतलब स्केयर टाइप की जो है वो अरेंजमेंट होती है उसमें, right. A is facing toward south, ठीक है, तो ए को यहाँ पे ले लेते हैं, ए की जो डायरेक्शन है वो क्या है? South, okay. D is facing towards east, ठीक है, डी का जो फेस है वो ईस्ट की तरफ है, राइट, तो डी यहाँ पे होगा और डी का फेस जो है वो ईस्ट की तरफ है, okay. C is facing towards west, C का फेस कहाँ है? वेस्ट की तरफ, ठीक है, तो सी आप यहाँ पे ले लो, सी का फेस जो है वो वेस्ट की तरफ है। बी सिटिंग लेफ्ट सी, ठीक है, सी के लेफ्ट में, अब देखो सी जो है आ, वो वेस्ट की तरफ फेस है, तो जो हमारा वेस्ट में जो लेफ्ट साइड है वो क्या होती है? साउथ, ठीक है, तो बी जो है वो यहाँ पे देख रहा होगा नॉर्थ की तरफ, तो ये इस टाइप की अरेंजमेंट होगी हमारे पास। Who is sitting right of C, ठीक है, अब देखो सी जो है वो वेस्ट की तरफ देख रहा है, तो जो राइट साइड है वो नॉर्थ होगी, ठीक है, तो इसके राइट में कौन है? सो ऑप्शन क्या आ जाएगा? C. Who is sitting in front of B, B के सामने कौन है? ए, ठीक है, तो इसका भी आंसर क्या आ जाएगा? A, that is option B, ठीक है, तो ये हमारे पास इस पे दो क्वेश्चन बेस्ड थे, ओके, आगे बढ़ते हैं। क्लियर, uh, ये भी आप ट्राई करना, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। देखो करते हैं बात सर्कुलर अरेंजमेंट की, ठीक है, तो इसमें देखो कितने पर्सन हमारे पास, A B C D E F G, तो अगर हम देखें तो हमारे पास सात पर्सन है, राइट, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, राइट, ये सात लोग हैं, ये अराउंड अ सर्कल बैठे हुए हैं सर्कुलर रिंग में, ठीक है। देखिए आप स्टार्ट यहाँ से कर सकते हो, इस पॉइंट से आप स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, इसमें गिवन नहीं है कि सेंटर की तरफ देख रहे हैं जब बाहर देख रहे हैं, तो बाय डिफॉल्ट जो है आपने क्या लेना होता है? सेंटर, ठीक है। पहली लाइन से स्टार्ट करते हैं, F is second to the right of G, ठीक है, जी के सेकंड राइट में जो है वो कौन है? एफ, तो एफ यहाँ पे आ जाएगा। B is neighbour of F but not of E, B जो है वो एफ का तो नेबर है बट ई का नेबर नहीं है, तो अभी बी यहाँ भी आ सकता है, बी यहाँ भी आ सकता है ना, तो अभी इसको थोड़ा सा बाद में यूज करेंगे, okay. E is the neighbour of C and fifth to the right of G, है ना, जब भी एंड आ जाए पहले पर्सन की बात कर रहा होता है वो, तो ई जो है वो जी के फिफ्थ राइट में है ना, तो जी यहाँ पे इसका फिफ्थ राइट क्या होगा, ये इसका फर्स्ट राइट, ये second right, third right, fourth right, fifth right, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा? ई।
और ई किसका नेबर है? सी का। ओके तो सी यहाँ भी आ सकता है सी यहाँ भी आ सकता है ओके नेक्स्ट क्या दे रखा है? D is between E and A E and E के बीच में कौन है? डी तो ई आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है? डी आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है? अब ई नेबर है सी का तो सी की यही जगह बचती है और बी नेबर है एफ़ का तो बी आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है? तो ये हमारे पास प्रॉपर अरेंजमेंट बन गई, ओके? तो एक ही डायग्राम में हमारे पास आंसर आ गया। तो कई बार क्या होता है कि आपको एक से ज़्यादा पॉसिबिलिटी जो है वो लेनी पड़ती है, ओके? अब आप क्वेश्चन जो दो इसके ऊपर बेस्ड है, आराम से बता सकते हो क्या आंसर आएगा। Who is fourth from the left of G G के लेफ़्ट में फोर्थ कौन है? ठीक है? तो जी के फोर्थ लेफ़्ट में कौन है? तो ये फ़र्स्ट लेफ़्ट हो गया, ये सेकंड लेफ़्ट ये थर्ड लेफ़्ट ये फोर्थ लेफ़्ट तो कौन आ जाएगा हमारे पास? A okay who is left of G right G के लेफ़्ट में कौन है? ओके सो अगर आप देखें यहाँ पे सी ठीक है, दे रखा है ए और बी दे रखा है राइट अगर यहाँ पे बोलता कि इमीडिएट लेफ़्ट में कौन है तो सी आता, ठीक है? अब देखो लेफ़्ट में सी भी है ई भी है और भी है ओके सो यहाँ पे इमीडिएट लेफ़्ट अगर आप लेते हो तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? सी ओके आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब हमारे पास जो क्वेश्चन है वो कौन सा है? स्क्वायर अरेंजमेंट ठीक है? सबसे पहले आपने इंस्ट्रक्शंस पढ़नी है इंस्ट्रक्शन आपके सामने क्या गिवन है? Four boys and four girls are sitting in a square and their faces towards the centre ठीक है? सभी अंदर की तरफ़ देख रहे हैं स्क्वायर की तरफ़। Everyone sitting in a corner and the mid point ठीक है? तो अरेंजमेंट आपकी देखो किस तरीके से होगी। uh, कुछ कॉर्नर्स पे uh, जो है कॉर्नर्स पे बैठे हुए हैं और कुछ हमारे पास जो है वो मिडल में बैठे हुए हैं, ठीक है? इस टाइप से जो डायग्राम है वो आप बना सकते हैं राइट अब देखो क्या बोला है the Madhu is in the front of Usha diagonally Madhu किसके फ्रंट में? उषा के डायगनली तो यहाँ पे अगर आप मधु लें ओके तो हमारे पास जो उषा है इसके डायगनली यहाँ पे आ जाएँगी उषा ओके उसके बाद क्या है? And right side of Geeta. And किसके लिए यूज़ होता है? फ़र्स्ट पर्सन के लिए ना मतलब मधु की बात की गई है और मधु जो है वो गीता के राइट साइड में है ओके और यहाँ पे आ, गीता के बारे में भी कुछ बोला हुआ है कि Rai Rai is just next to Geeta and in front of Gopi diagonally who is the left side of Bose right यहाँ पे जो मधु है वो गीता के राइट साइड में तो अगर सपोज़ गीता को हम यहाँ पे रख के देखें ठीक है ओके अगर हम जो है वो गीता को यहाँ पे रख के देखें तो Rai is just next to ठीक है तो यहाँ पे राई आ जाएगा हमारे पास okay and in front of Gopi ठीक है राई किसके फ्रंट में गोपी के तो गोपी यहाँ पे आ जाएगा ठीक है क्योंकि डायगनली फ्रंट में who is left side of Bose ठीक है जो बोस के लेफ़्ट साइड में है तो बोस आपके यहाँ पे आ जाएँगे क्योंकि यहाँ पे बोस की जो लेफ़्ट साइड में वो हमारे पास क्या है आ, गोपी ओके।
This is clear. Suma is sitting in front of Prema but not right of Madhu, ठीक है। तो मधु के राइट में नहीं, मतलब यहाँ पे नहीं होगी uh, हमारे पास सुमा, तो सुमा हमारे पास कहाँ जाएँगे, यहाँ पे, ठीक है, इन फ्रंट ऑफ प्रेमा, तो प्रेमा यहाँ पे आ जाएँगे क्योंकि उनके फ्रंट में है ये, ठीक है, प्रेमा यहाँ। तो ये हमारी अरेंजमेंट जो है वो पूरी कंप्लीट हो चुकी है। ओके, सो आप इसको चेक कर सकते हैं, राइट। सो आई होप आज के लेक्चर में आपको काफी कुछ क्लियर हुआ होगा। ओके, हमने बहुत ही सिंपल सिंपल से जो क्वेश्चंस हैं जिसपे एक एक क्वेश्चन बेस्ड था वो हमने सारे ट्राई किए हैं। ओके, मिलते हैं इसके अगले पार्ट में। अगले पार्ट में हम इसके कुछ और ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस करेंगे। ओके, सो अगला पार्ट भी आप इसका देख सकते हो। Okay, so see you in the next video. Thank you all.